तो हेलो दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने जो है नेटवर्थ मेथड के इलस्ट्रेशंस किए थे कि स्टेटमेंट ऑफ अफेयर मेथड से जो है कैसे प्रॉफिट निकाला जाएगा। हमारे जो रिकॉर्ड्स थे वो इनकम्प्लीट थे, पूरे कंप्लीट रिकॉर्ड्स नहीं थे। उसी इनकम्प्लीट रिकॉर्ड से हमने जो है थोड़ा सा डबल एंट्री सिस्टम का फॉर्मूला चेंज करके हमने जो है नेटवर्थ मेथड हमने बनाया था, एक स्टेटमेंट ऑफ अफेयर मेथड बनाया था, जिससे हमने जो है अपने बिजनेस का प्रॉफिट निकाला था। बट अगर हमें खुद के बिजनेस का सिर्फ प्रॉफिट जानना हो तभी हम जो है नेटवर्थ मेथड का इस्तेमाल कर सकते हैं, बाकी इसमें जो है यूनिफॉर्मिटी नहीं है। आपको अगर लोन वोन लेना हो किसी बैंक से तो ये रिकॉर्ड्स आपके जो है एक्सेप्ट नहीं किए जाएंगे। तब हमें जो है वो डबल एंट्री सिस्टम में उसको कन्वर्ट करना पड़ता है, जिसको हम जो है Conversion Method बोलते हैं। उसको इस वीडियो में हम जो है सीखेंगे। तो अगर आपको इस कंटेंट में इंटरेस्ट है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ उसको Share करें। तो चलिए आइए बिना टाइम वेस्ट के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों नेटवर्थ मेथड से हमने जो है प्रॉफिट निकालना सीख लिया। अब हम जो मेथड करेंगे उसको हम बोलते हैं Conversion Method, जिसमें हम जो है कन्वर्ट करेंगे Single Entry System को डबल एंट्री सिस्टम में। ठीक है, डबल एंट्री सिस्टम में हम जो भी वर्क करते थे वही हम वर्क जो है Single Entry System से करेंगे, क्योंकि इस सिस्टम के अंदर जो है Single Entry System की हम बात करें, उसके सिस्टम के अंदर हमारे पास जो है रिकॉर्ड्स कंप्लीट नहीं होते, इनकम्प्लीट होते हैं। क्योंकि अगर डबल एंट्री की बात करें तो उसमें हमें जो है बहुत सी चीज़ें चाहिए होती है जो कि हमें जो है Single Entry System से नहीं मिलती, इसीलिए ये वर्क थोड़ा लॉन्गेस्ट होता है, इसको हमें जो है शुरू से ही करना पड़ता है, हमें जो है कंप्लीट बनाना होता है रिकॉर्ड्स को। ठीक है, अगर हम बात करें, सबसे पहले मैं यहाँ लिख देता हूँ Single Entry System, जो हम शुरू से अभी इस चैप्टर में करते आ रहे हैं। ठीक है, Single Entry System के अंदर हम बात करें तो कैश, कैश को जो है रिकॉर्ड किया जाता है, यानी कि कैश बुक बनाई जाती है। ठीक है, दूसरा जो है वो एसेट्स को रिकॉर्ड करता है, एसेट के अंदर डेटर आ जाता है। ठीक है, मैं डेटर लिख देता हूँ यहाँ पे, और लायबिलिटीज़ को भी जो है रिकॉर्ड करता है ये सिस्टम। लायबिलिटीज़ के अंदर जो है क्रेडिटर आ गए, ठीक है, कुछ बिल पेबल्स आ गए, ये इसको जो है रिकॉर्ड करता है, यानी कि कुछ एसेट और साथ में जो है कैपिटल को भी ये रिकॉर्ड करता है कि कैपिटल कितनी आई है उसको जो है रिकॉर्ड करता है। ये हमारे जो है रिकॉर्ड्स होते हैं, इससे हम अपना जो है Single Entry System में प्रॉफिट निकालते हैं। और अगर हम बात करें डबल एंट्री सिस्टम की, डबल एंट्री सिस्टम जो है पूरा कंप्लीट रिकॉर्ड होता है, उसमें एक पाई भी जो है छोड़ी नहीं जाती, एक रुपया भी जो है छोड़ा नहीं जाता, हर चीज़ को रिकॉर्ड किया जाता है। कुछ भी ट्रांजैक्शन होती है सबसे पहले उसको जो है जर्नल बनाया जाता है, जर्नल एंट्री उसकी की जाती है, फिर जो है उसकी लेजर पोस्टिंग की जाती है। सबसे पहले इस लेजर पोस्टिंग से जो है ट्रायल बैलेंस बनाया जाता है, सारे बैलेंसेस को इकट्ठा करता है और अरिथमेटिकल एक्यूरेसी को चेक करने के लिए ट्रायल बैलेंस बनाया जाता है। ट्रायल बैलेंस से हम जो है अपने फाइनल अकाउंट प्रिपेयर करते हैं, ट्रेडिंग अकाउंट प्रिपेयर करते हैं, profit and loss account prepare करते हैं। फिर हम अपनी जो है बैलेंस शीट को प्रिपेयर करने हैं अपनी अपनी पोजीशन को देखने के लिए। यहाँ पे जो है बैलेंस शीट भी बनाई जाती है, बट उसे जो है स्टेटमेंट ऑफ अफेयर बोला जाता है। इसमें भी जो है पोजीशन निकलती है, बट वो जो है फिजिकल इंस्पेक्शन से और जो है अंदाजे से जो है बनाई जाती है, ठीक है। एस्टिमेट वैल्यू होती है, कोई एग्जैक्ट वैल्यू एक्यूरेट वैल्यू नहीं होती, एस्टिमेट करके अंदाजे से जो है वो बनाया जाता है। और फिजिकल इंस्पेक्शन कोई ऑफिसर या अकाउंटेंट जाता है उसकी शॉप पे, जिसको अपना जो है, जिसने अपने रिकॉर्ड SingleEntry System से रिकॉर्ड कर रखे हैं और उसको प्रॉफिट निकालता है वो, ठीक है। फिजिकल इंस्पेक्शन होती है, सारे एसेट देखता है उसकी शॉप पे जाके कि कितने उसके पास एसेट्स हैं और कितनी लाइबिलिटीज़ हैं, उससे जो है एक स्टेटमेंट प्रिपेयर करता है जिसे हम बोलते हैं स्टेटमेंट ऑफ अफेयर, ठीक है। इसीलिए इसको बैलेंस शीट नहीं बोला जाता क्योंकि बैलेंस शीट बिल्कुल एक्यूरेट होती है, उसमें जो है हम हर चीज़ एसेट की वैल्यू को रिकॉर्ड करते हैं। तो हम जो है SingleEntry System से जब कन्वर्ट करेंगे डबल एंट्री सिस्टम से, उसे ही हम बोलेंगे Conversion Method, ठीक है। Conversion Method, SingleEntry System के रिकॉर्ड्स को हम कन्वर्ट कर देंगे डबल एंट्री सिस्टम में, उसे ही हम बोलेंगे Conversion Method. इसके अंडर हमें ये सब काम करने पड़ेंगे, ये सब काम करने पड़ेंगे, तब जाके जो है वो हमारे प्रॉपर रिकॉर्ड्स निकलेंगे। क्योंकि हमें अगर लोन लेना हो किसी बैंक से तो वो ये रिकॉर्ड्स नहीं मांगेगा, वो ये रिकॉर्ड्स मांगेगा। मान लीजिए किसी बैंक में गए, हमने जो है ये रिकॉर्ड्स दिखा दिए, अपने जो है पर्चे जो भी SingleEntry System से हमने रिकॉर्ड कर रखे हैं वो दिखा दिए, वो ये नहीं लेगा, वो बोलेगा कि क्या दिखा रहे हो, ये ट्रायल बैलेंस दो मुझे, प्रॉफिट के लिए trading profit and loss account दो, पोजीशन के लिए बैलेंस शीट दो, तो वो तो इसमें बनाई नहीं जाती। लेकिन अब बनाई जाएगी क्योंकि हमें, हमने अगर रिकॉर्ड्स अपने SingleEntry System से किए हैं, उसको अगर Conversion Method से हम कन्वर्ट कर देंगे तो हमारा जो है डबल एंट्री सिस्टम बन जाएगा। इसमें हमें हर एक चीज़ बनानी होगी। मान लीजिए अब क्वेश्चंस की बात करूँ तो जर्नल एंट्री तो नहीं पूछी जाएगी, ठीक है, ledger posting, trading, trading PNL, balance sheet सब बनाएंगे, ठीक है। और अगर हम बात करें SingleEntry System के रिकॉर्ड्स की, तो उसके अंदर हमें जो है कुछ चीज़ें गिवन नहीं होती, बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें जो है पता नहीं होती, ताकि हम जो है उसको सिंगल डबल एंट्री सिस्टम में बना सकें। जैसे कि मान लीजिए अगर डबल एंट्री सिस्टम से हम ट्रेडिंग पीएनएल और बैलेंस शीट बनाते हैं, ट्रेडिंग पीएनएल में हमें जो है सेल्स की ज़रूरत होती है, परचेज की ज़रूरत होती है, एक्सपेंसेस की ज़रूरत होती है, वो भी जो है SingleEntry System से निकल सकता है। क्यों? क्योंकि इसमें जो है डेटर को रिकॉर्ड किया जाता है, डेटर तभी बढ़ते हैं जब हम सेल्स करते हैं, तो क्रेडिट सेल हमें जो है डेटर से पता लग, लग सकती है, क्रेडिटर को रिकॉर्ड किया जाता है तो इससे परचेज पता लग सकती है हमें कि उत-, कितनी हमने जो है उधार पे परचेज करी है, क्योंकि तभी तो क्रेडिटर हमारे क्रिएट होते हैं, ठीक है। ये चीज़ें हमें पता लग सकती है। बाकी कैश बुक तो हम रिकॉर्ड कर सकते हैं, तो कैश सेल्स कैश परचेज तो वैसे ही पता होंगी, क्रेडिट हमें इससे पता लग जाएगी, ठीक है। तो कुछ अकाउंट हमें जो है अब बनाने पड़ेंगे, Single Entry System के रिकॉर्ड्स को देख के कुछ हमें जो है अकाउंट बनाने पड़ेंगे, ताकि हमें जो है, अ, जो हमें <clears throat> इंफॉर्मेशन चाहिए डबल एंट्री सिस्टम को कन्वर्ट करने के लिए वो हमें यहाँ से मिल सके, ठीक है। Single Entry System को रिकॉर्ड्स को खोलेंगे तब हम कुछ अकाउंट्स बनाएंगे। कौन कौन से अकाउंट आपके डबल Conversion Method में है वही मैं बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले हम डेटर अकाउंट बनाएंगे, ठीक है। डेटर अकाउंट बनाएंगे ताकि हमारी जो है सेल पूरी जान सके। कैश बुक से हमें कैश सेल्स मिल जाएगी और डेटर अकाउंट से हमें जो है कितनी क्रेडिट सेल हुई है वो मिल जाएगी, ठीक है। सेकंड हम इसमें बनाएंगे क्रेडिटर अकाउंट, इससे हमें जो है क्रेडिट पे कितनी हमने उधार पे परचेस की है वो हमें पता लग जाएगी, क्योंकि क्रेडिटर को तो Single Entry System रिकॉर्ड करता है, उसको रिकॉर्ड देख के हम जो है अकाउंट बनाएंगे। डेबिट क्रेडिट का फॉर्मूला यूज़ करेंगे, इससे हमें जो है क्रेडिट परचेस पता लग जाएगी। कैश बुक से हमें कैश परचेस पता लग जाएगी, तो परचेस सेल का हमें यहाँ से पता लग जाएगा। फिर हम थर्ड बनाएंगे bill payable account, sorry bill receivable account. अब ये डेटर से कनेक्ट होता है बिल रिसीवेबल, तो इससे हमें टोटल कितने बिल रिसीवेबल रिसीव हुए है वो भी पता लग जाएंगे, ठीक है। फिर हम फोर्थ बनाएंगे bill payable account, bill payable account बनाएंगे, इससे क्रेडिटर से कनेक्ट होता है तो इससे ये भी पता लग जाएगा कि टोटल हमारे पास बिल पेबल कितने हैं, ठीक है। तो ये अकाउंट भी बनाएंगे। फिफ्थ हम इसमें बनाएंगे ओपनिंग की बैलेंस शीट, लास्ट ईयर की जो बैलेंस शीट होती है वो बनाएंगे इसमें। ये सारे काम करने पड़ेंगे। सिक्स्थ हम वही फिर ट्रेडिंग अकाउंट बनाएंगे। सेवन्थ हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाएंगे इसमें, और एट्थ हम जो है इसमें अपनी करंट बैलेंस शीट को प्रिपेयर करेंगे, ठीक है। ये सारे काम करके हम जो है अपना प्रॉफिट डबल एंट्री सिस्टम से निकाल सकेंगे, क्योंकि ये, ये अकाउंट के जो है रिकॉर्ड्स हमें चाहिए होते हैं pro-, trading profit and loss account बनाने के लिए। कैश से हमें खर्चे अब पता लग जाएंगे। बाकी बात रही परचेज और सेल्स की, कैश परचेज कैश सेल्स हमें तो वैसी कैश बुक में हम उसको Single Entry System में रिकॉर्ड करते हैं। बचा हमारा क्रेडिट सेल और क्रेडिट परचेज, वो हमारी डेटर और क्रेडिटर अकाउंट से निकल के आ जाएंगे। बिल रिसीवेबल कितने प्राप्त हुए, बिल, अ, बिल पेबल कितने हमें जो है देने हैं, वो हमें बिल रिसीवेबल और बिल पेबल अकाउंट से मिल जाएंगे। बाकी पोजीशन तो वैसे ही यहाँ पे प्रिपेयर की जाती है तो वो तो बनाई जाएगी, ठीक है। तो ये हमारा होता है कन्वर्जन सिस्टम, जिससे हम जो है Single Entry System से कन्वर्ट करके डबल एंट्री सिस्टम में अकाउंट्स प्रिपेयर करते हैं। वैसे तो ये सारी चीज़ें कही जाती हैं, बट क्वेश्चंस के अंदर हमें यही चीज़ें जो है बनानी होती है। जर्नल एंट्री हमें नहीं बनानी, ठीक है। ट्रायल बैलेंस आपको एक फिर ट्रायल बैलेंस से प्रिपेयर करेंगे, जो कि हमें जो है ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन होता है, मैं प्रिपेयर करने की ज़रूरत नहीं होती, मैं कॉन्सेप्चुअली आपको बता रहा हूँ, ठीक है।
<coughs> तो वो हमें गिवन होता है, उससे हमें जो है अपना ट्रेडिंग अकाउंट जिससे हम ग्रॉस प्रॉफिट निकालेंगे, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाएंगे, उससे हम नेट प्रॉफिट निकालेंगे और उसको ट्रांसफर कर देंगे कैपिटल अकाउंट में। बन गए हमारे कौन से रिकॉर्ड, कंप्लीट रिकॉर्ड्स, यानी कि डबल एंट्री सिस्टम के रिकॉर्ड्स। ठीक है, तो अगली वीडियो में हम जो है मिसिंग फिगर्स जो हमें चाहिए होते हैं, जैसे कि मैंने आपको क्रेडिट सेल क्रेडिट परचेज बोला, तो वो हम बना के देखेंगे, अकाउंट बना के देखेंगे, उससे हम जो है मिसिंग फिगर्स निकालेंगे। तो ये सब जो है हमारी अगली वीडियो में होगा। तो उम्मीद है दोस्तों आप Conversion Method को जो है अच्छी तरीके से समझ गए होंगे कि Conversion Method किस तरीके से जो है काम करता है। तो धन्यवाद दोस्तों मेरी वीडियो को एंड तक देखने के लिए। आज की वीडियो में हमने जो है Conversion Method अच्छे से समझ लिया है कि क्या होता है आखिर Conversion Method और इस मेथड में हमें क्या-क्या करना होता है। अगली वीडियो में हम जो है कैलकुलेशन करेंगे मिसिंग फिगर्स की, जो हमारे जो है फिगर्स चाहिए होते हैं हमें trading and profit and loss account बनाने के लिए, क्योंकि मेन हमारा मोटिव तो यही प्रॉफिट निकालना ही है और इसके लिए जो फिगर हम <clears throat> figure चाहिए होते हैं वो हम इन अकाउंट से निकालेंगे। मेन मोटिव हमारा वही है, तो वही हम जो है अगली वीडियो में देखेंगे कि किस तरीके से वो जो है फिगर्स निकाले जाते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ मेरी वीडियो को Like कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ उसको Share करें, क्योंकि ये ऐसा कंटेंट यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलने वाला आपको NIOS का। तो इसी वजह से प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब और Share करें। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Have a nice day.